शनिदेव अस्त होने जा रहे हैं। अस्त का मतलब होता है पावरहीन। शनिदेव अस्त होने जा रहे हैं। शनिदेव कुंभ राशि और मकर राशि के स्वामी होते हैं। तो आइए जानते हैं शनि का अस्त होना आपकी राशि के लिए क्या परिणाम देकर आएगा। शनिदेव कर्म प्रधान ग्रह हैं, न्याय के ग्रह हैं, वो अपनी ही राशि कुंभ में अस्त हो रहे हैं और किस उपाय से अस्त शनि के लाभ उठाए जा सकते हैं, यानी अस्त शनि को किस उपाय से जिंदा किया जा सकता है, जागृत किया जा सकता है, वो सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे। शनिदेव मंगल के घनिष्ठा नक्षत्र में अस्त हो जाएँगे। शनिदेव मंगल की आपस में लड़ाई है, यानी कि शनिदेव घनिष्ठा नक्षत्र में अस्त हो रहे हैं। घनिष्ठा नक्षत्र के मालिक स्वामी मंगल होते हैं। मंगल और शनि आपस में परम शत्रु हैं और परम शत्रु के नक्षत्र में जब शनि अस्त होंगे तो क्या प्रभाव होगा। 3 फरवरी से 3 मार्च तक अगर आपकी राशि के लिए ये शनि शुभ हुए तो आपको मालामाल कर देंगे, यानी अस्त भी शुभ हुए तो मालामाल और अस्त में अगर खराब हुए तो परेशानी पैदा करेंगे। अगर आपकी शनि या मंगल की महादशा या दशा या अंतर्दशा चल रही है तो आप पर प्रभाव अधिक होगा। अस्त क्या होता है, आप पहले अस्त होने को समझ लेते हैं। किसी भी ग्रह की शक्ति सूर्य से उसकी दूरी पर निर्भर करती है, क्योंकि सूर्य ग्रहों के राजा हैं और सूर्य ही सभी ग्रहों को प्रकाशमान करते हैं। सूर्य ही हर ग्रह के स्रोत हैं, यानी सूर्य से ही रोशनी निकल कर जाती है। सूर्य जो है वो प्रकाश है, शनि जो है वो अंधकार है। जो ग्रह अस्त होता है उसकी चमक खत्म हो जाती है, उसकी पावर खत्म हो जाती है। अस्त ग्रह जल जाता है और जो ग्रह जल जाता है उसके सभी गुण नष्ट हो जाते हैं, चाहे वो अच्छे गुण हो या अवगुण हो, उसके अंदर कुछ नहीं बचता। अस्त ग्रह नीच ग्रह की तरीके से फल देता है। जब भी ग्रह कोई अस्त होता है तो उससे रिजल्ट की उम्मीद नहीं की जा सकती है। हाँ, ऋषि पराशर कहते हैं कि 11वें भाव में वक्री ग्रह हो या अस्त ग्रह हो, उसके कुछ अच्छे परिणाम मिलते हैं, लेकिन बाकी भावों में नहीं मिलते हैं। शनि जब अस्त होता है तब महँगाई बढ़ती है, राजा और प्रजा के बीच में विरोध बढ़ता है। नौकरी करने वाले लोग थोड़े ज्यादा सावधान रहें, क्योंकि शनि कर्म प्रधान ग्रह हैं, शनि कर्मचारी हैं। तो नौकरी, वैसे इस दुनिया में ज़्यादातर लोग नौकरी करते हैं, तो नौकरी करने वाले लोग थोड़े से सावधान रहें। कोर्ट कचहरी, वाद विवाद, लड़ाई झगड़े में बिल्कुल भी ना फंसें। न्याय पाने में कठिनाई हो सकती है, मिलता मिलता न्याय आपके सामने से छिन सकता है, विलंब हो सकता है। लड़ाई झगड़े वाद विवाद से बचिएगा। जो लोग अध्यात्म से जुड़ेंगे, जो लोग अध्यात्म से जुड़े हुए काम करेंगे, ईश्वर की भक्ति करेंगे, ईश्वर का मार्ग अपनाएंगे, उनको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। ये बात आप समझ लें। और जो लोग मंदिर, गुरुद्वारे या किसी भी धार्मिक स्थान जाकर सेवा भाव रखेंगे, ईश्वर की भक्ति करना एक अलग बात है और ईश्वर की सेवा करना एक अलग बात है। तो जो लोग ये करेंगे उनको ही अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। और थोड़ी सावधानी तो सभी राशि वालों को रखनी ही पड़ेगी। अब शनि जब अस्त हो रहे हैं तो हमें क्या उपाय करना चाहिए, पहले उपाय बता देते हैं, फिर आपकी राशि का हाल जानेंगे। शनि पीड़ा हर स्तोत्र पढ़ें, शमी का पौधे की पूजा करें, या शमी का पौधा आपके घर में है तो पूजा करें, या लगा भी सकते हैं शुभ मुहूर्त में। श्री कृष्ण के नाम का जाप करें। जितना आप श्री कृष्ण के नाम का जाप करेंगे उतना आपको लाभ होगा। श्री कृष्ण गायत्री मंत्र का जाप करें, इससे भी आपको बहुत बहुत लाभ होगा। तो अब आप समझ गए कि अस्त ग्रह क्या होता है और शनि अपनी ही कुंभ राशि में जब अस्त होंगे तो आपकी राशि पर क्या प्रभाव डालेंगे, ये अब हम जानते हैं। और अगर आपको मेरी बात यहाँ तक समझ में आई है तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें और चैनल से जुड़ें। अब आपकी राशि की बारी, और कुछ दो चार उपाय और भी बीच-बीच में बताऊंगा ताकि आपको और राहत मिल सके। तो अब हम बात करते हैं आपकी राशि की। अब हम बात करने वाले हैं सिंह राशि वालों के लिए अस्त शनि का प्रभाव। पहले तो आप ये समझ लीजिए कि सिंह राशि के स्वामी सूर्य होते हैं। सूर्य और शनि में पिता पुत्र का रिश्ता है, लेकिन आपस में भयंकर लड़ाई है। आपकी राशि के लिए शनिदेव छठे और सातवें भाव के स्वामी हैं और वर्तमान समय में सातवें घर में शनि अस्त हो रहे हैं। सातवां घर शुभ घर है, आठवां घर बुरा घर है। एक अच्छा घर, एक बुरा घर है घर। तो आपकी राशि के स्वामी सूर्य से शनि की शनि की शत्रुता भी है। तो जो भी ग्रह अस्त होता है वह जिन घरों का स्वामी होता है उस घरों के परिणामों में कमी देता है। सातवां घर बढ़िया है, छठा घर खराब है, तो शत्रु, कर्जे, परेशानियां, टेंशन, इन सब से आपको मिल जाएगी शांति, यानी मुक्ति मिल जाएगी। आपका कोई पुराना कर्जा उतर जाएगा, आपके कोई पुराने झगड़े सुधर जाएंगे, कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको सही न्याय मिल जाएगा या विजय मिल जाएगी, आप ऐसा भी कह सकते हैं। और हाँ, लेकिन दूसरी तरफ क्या है नुकसान कि वाद विवाद में भी आपको विजय मिलेगी। और दूसरा नुकसान क्या है, व्यापार में हानि हो सकती है, पति पत्नी के रिश्तों में नुकसान हो सकता है, व्यापारिक पार्टनरशिप, पति पत्नी की पार्टनरशिप और प्रेम संबंध, वैवाहिक जीवन, इन सब में भी आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। एक तरफ से तो कोर्ट कचहरी लड़ाई झगड़ों से राहत मिलेगी, लेकिन एक तरफ से पति पत्नी का तनाव, व्यापारिक तनाव भी कोर्ट कचहरी तक जा सकता है। पुराने मामलों में राहत मिलेगी, नए कामों की शुरुआत हो जाएगी, भले आपको उसमें भी राहत मिल जाए, लेकिन टेंशन बनी रहेगी। जीवन साथी, व्यापारिक साथी से आपके मन मुटाव होंगे, पति पत्नी के व्यवहार में बदलाव हो सकता है। पहले पति पत्नी अच्छे से रहते हों, एकदम से व्यवहार में बदलाव हो जाए, मैं ज़्यादा कमाती हूँ, मैं ज़्यादा कमाता हूँ, या ईगो आ जाए आपस में, या एक दूसरे से जलन करने लगे, या फिर गड़े मुर्दे उखाड़ने लगे, रिश्तों की पोल खोलने लगे, ऐसी चीज़ों से रिश्ते खराब हो सकते हैं। पति पत्नी में से कोई भी एक दूसरे पर हावी हो सकता है, उस पर अपने अधिकार जताने लग सकता है, उस पर थोड़ा सा गुस्सा करने लगे या थोड़ा सा अन्याय भी करने लग सकता है, जिससे बात बहुत बिगड़ सकती है। ऐसा ही पार्टनरशिप या प्रेम के संबंधों में भी हो सकता है कि आप किसी को जिससे प्यार करते थे, अब प्यार थोड़ा कम हो गया, अब आप उस पर अधिकार जमाने लगे हैं, उसको गुलाम समझने लगे हैं या उसके ऊपर क्या कहते हैं ना, आदेश चलाने लगे हैं, तो फिर तकरार हो सकती है। जो लोग कुंवारे हैं उनको जल्दबाजी में शादी का फैसला नहीं करना चाहिए, सोच समझ कर फैसला करें। अगर कोई रिश्ता है ये कि भाई रिश्ता आया और जल्दबाजी में फैसला कर लिया, कर लो शादी, ना हाँ करने में जल्दबाजी है ना ना करने में जल्दबाजी है। बड़े बुजुर्गों की सलाह लें, कुछ समय रुक जाएं या सोच समझ कर फैसला लें, वक्त लेकर फैसले करें शादी के तो बेहतर रहेगा। तो ऐसा ही प्रेम संबंध और मित्रता में भी करें और ऐसा ही व्यापारिक पार्टनरशिप में करें, थोड़ा समय लें, सोच समझ कर फैसले लें। कुंवारे उतावले ना हो, वरना सारी जिंदगी पछता भी सकते हैं। बड़ों का सम्मान करें और इस समय में एक और चीज़ की वजह से भी पति पत्नी के रिश्तों में कड़वाहट आ सकती है या कुछ गिरावट आ सकती है, वो है पर्सनल जो ज़रूरतें होती हैं, शारीरिक जो ज़रूरतें होती हैं, रोमांटिक जीवन में कमी आ सकती है, व्यक्ति थोड़ा सा नीरस हो सकता है। आप ऐसा कहें कि जो पति पत्नी के बीच में जो शारीरिक संबंध है उनमें कमी आ जाना या रोमांटिक जीवन में कमी आ जाना भी रिश्तों में तनाव का कारण बन सकता है। तो आप सभी लोग अपनी कुंडली की जांच कराएं और ध्यान रखें कि सभी ग्रह जब मजबूत होते हैं तभी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं और हमारा जो व्यवहार है वो भी सामने वाले के प्रति अच्छा होना चाहिए। आप एक तरफ सितारों को अच्छा कर लें और दूसरी तरफ दूसरे अपने पार्टनर को या साथी को या किसी भी इंसान को गाली गलौज करें तो ये भी ठीक नहीं है। तो अपना व्यवहार और सितारे और अपने काम तीनों को अच्छा रखें और शराब, मांसाहार, मछली, मुर्गा, लहसुन, प्याज, इन सबसे बहुत दूर रहिएगा, थोड़ा सा संभलने की ज़रूरत है और अगर संभले तो ठीक रहेगा। बात करते हैं नौकरी करने वालों के लिए, तो नौकरी करने वाले लोग भी अपने सीनियर से, देखिए बॉस हो या कर्मचारी, दोनों की एक पार्टनरशिप होती है कि हाँ भाई हम लोग एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं, तो सोच समझ कर बोलिए, तोल मोल कर बोलिए। और कहते हैं ना, अगर आप जूनियर मैनेजर हैं तो अपनी काबिलियत से सीनियर बनिए, इधर उधर के दांव पर खेल कर सीनियर बनने की कोशिश ना करें, किसी को गिराने की कोशिश ना करें, नहीं तो आप फंस भी सकते हैं। शांति से काम करिए, कुछ वक्त है निकल जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें और चैनल से जुड़ जाएं। और कुंडली की जांच कराने के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। अगर कुंडली सही है तो आपका जीवन सही है। नमस्कार।